नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का अपने इस चैनल पर, जहां पर मैं इटली से संबंधित सारी जानकारियां आप तक पहुंचाता हूं। यहां पर लीगल जो प्रोसेस होता है पेपर्स का, उनको लेकर के पिछले मेरे वीडियो में इस साल के जो पेपर जमा हुए थे वहां से लेकर के फॉर्म भरना है, कोटा बटा, फॉर्म की रिपोर्ट है, वो सारी चीज़ें मैंने आपको बताई, फॉर्म कैसे निकल रहे। इससे पिछले वीडियो में मैंने एक हिंट भी दिया था आप लोगों को कि जिस तरीके से जो पिछला रिपोर्ट मैंने बताया था, इससे पहले वाला वीडियो आप मेरे चैनल पर जाकर के देख सकते हैं, यहाँ पर डिस्क्रिप्शन में भी उसका लिंक मिल जाएगा, जिसमें मैंने बताया था कि डोमेस्टिक के कितने पेपर जमा हुए थे। और उसके बाद में मैंने एक, यानी मेरे विचार थे, ये कहीं से कुछ था नहीं कि मैं ऐसे कहने लग जाऊं देखो मैंने तो पहले ही बता दिया था, अब वो हो भी गया। एक मेरे विचार थे और वो हकीकत में वैसा हो गया, तो वो एक संयोग मात्र है, ऐसा नहीं है कि मेरे कहने से कुछ हो गया, ठीक है। तो उसमें मैंने आपको यही बताया था कि जो जिस तरीके से डोमेस्टिक के पेपर इतने ज़्यादा जमा हुए हैं, हो सकता है कल को ऐसा हो जाए। तो यही है जो अभी गवर्नमेंट की तरफ से जो आई है सूचना नहीं, और जो नया कोटा बांटा गया है उसमें यही सारी चीजें हैं। तो जो अभी का नया कोटा बटा है, जो कल बांटा है गवर्नमेंट ने, उसमें साफ लिखा है कि जैसे इससे पिछले साल भी क्या हुआ था, कन्वर्जन वाला, कन्वर्जन का 4000 का ही कोटा फिक्स था इन 3 सालों के लिए, चार चार हजार का। लेकिन पिछले साल भी गवर्नमेंट ने क्या किया कि जो दिसंबर में जमा हुए थे उसमें गवर्नमेंट ने बाद में है वो कोटा और बढ़ाया था कन्वर्जन का, ये कहते हुए कि जितने फॉर्म जमा हुए हैं उन सबके निकल सके, इसलिए हम कन्वर्जन का कोटा और बढ़ा रहे हैं। जबकि शुरू में जब ये डिक्लेयर हुआ था, ये लेज्जे बना था, ये कानून पास हुआ था, decreto flussi 2023, 24 और 25, 3 साल का जो कानून पास किया गया था, उसमें कन्वर्जन के तीनों सालों के लिए चार चार हजार का कोटा फिक्स किया गया था। लेकिन पिछले साल कोटा बढ़ा दिया था। इस बार भी सरकार ने यही कहा है कि al fine di soddisfare le richieste prevenute con la nota del 15 maggio 2024 sono state ora rese disponibili e distribuite a livello provinciale ulteriore 2300 quote. तो इसमें भी ये साफ कहा है कि alla fine di soddisfare le richieste prevenute, इसका मतलब कि जो यानी फॉर्म आए हैं उन सब की जो जितने फॉर्म जमा हुए हैं उनको सोडिस्फाई यानी उनको सेटिस्फाई करने के लिए, उन डिमांड को सेटिस्फाई करने के लिए कि भाई इतने लोग कन्वर्जन कराना चाहते हैं, इस डिमांड को सेटिस्फाई करने के लिए गवर्नमेंट ने और नए कोटा है वो कन्वर्जन के लिए दिए हैं, और वो दिए हैं 2300, यानी 4000 पहले दिए हुए थे, 2300 नया कोटा है वो सरकार ने और दे दिया कन्वर्जन का, सीजन वाले से परमानेंट वाले में कन्वर्जन का। इसके बाद में एक और आगे कहा है, con la stessa nota la direzione ha anche provveduto a ridistribuire a livello provinciale le quote rimaste inutilizzate dal decreto flussi 2023.
2023 में जो कोटा बटा था, जो कोटा दिया गया था, उसमें से जो कोटा काम में नहीं लिया गया उस कोटे को 2024 में फिर से सब में बांट दिया है। जो यानी वो 2300 वो अलग चीज है, ये जो है कोटा ये है कि पिछले साल जो कोटा बांटा गया था उसको कई जगह पर काम में नहीं लिया गया, तो जो कोटा जो पोस्टें हैं वो काम में नहीं ली गई उनको दोबारा से बांट दिया गया। In particolare sono state assegnate agli uffici 3.568 quote per soddisfare le richieste di nulla osta al lavoro per lavoro subordinato stagionale e non presente nell'ambito del decreto flussi per il 2023। तो 2023 के decreto flussi में जो था, जो कोटा दिया गया था और उसको काम में नहीं लिया गया, उसको वापस से बांट दिया गया है। 3568 जो पोस्ट है ये बांटी गई है इस साल पिछले साल के कोटे में से। तो ये दो चीजें हैं वो गवर्नमेंट ने अभी जारी की है। इसमें अब जो कोटा जो है वो अलग-अलग जगह का है, वो मैं आपको लिंक दे दूंगा नीचे डिस्क्रिप्शन में, वहां से वो पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हो और जहां का आपको देखना है वहां का आप देख सकते हैं। पिछले वीडियो जो कोटा था उसमें जो लिस्ट थी गवर्नमेंट ने जारी की थी उसी प्रकार से ये लिस्टें हैं। इनमें आप देखेंगे तो ये पहली जो है इसमें है lavoro subordinato stagionale का कोटा है, फिर उसके बाद में lavoro subordinato settori जो मोदुलो बी वेंती वेंती जो है, जिसमें डोमेस्टिक को छोड़ करके असिस्टेंस फैमिलियारे को छोड़ करके जितने बाकी और सेक्टर हैं परमानेंट वाले, जो एक फिंगर वाले बोलते हैं या परमानेंट वाले बोलते हैं, उनका कोटा है। और उसके आगे जो है वो असिस्टेंसा फैमिलियारे का कोटा है मोदुलो आ बीस। तो इस तरीके से तीन कॉलम बने हुए हैं। पहले में सीजन वाले का कोटा है, दूसरे में है वो जो होटल है, रेस्टोरेंट है, एदिलिसिया यानी बिल्डिंग लाइन का है, और भी जो इलेक्ट्रिसिस्ता है, हाइड्रोलॉजी है, जितने सारे सेक्टर्स हैं उन सब का है, और लास्ट वाले में है वो डोमेस्टिक का कोटा है। तो इस तरीके से आप इनको जहां का आपको देखना है उसके सामने आप देख सकते हैं उनका नंबर कि आपके वहां का कोटा कितना है। ये एक लिस्ट है। दूसरी लिस्ट है उसमें आपको दिया है केवल कन्वर्जन का कोटा। तो इस तरीके से दो लिस्ट है, एक में कन्वर्जन का कोटा दिया है, कहां पर कितनी पोस्टर देख सकते हैं, और दूसरी में है वो ये तीन कॉलम है, एक में सीजन वाला है पहले कॉलम में, दूसरे में है जो असिस्टेंस फैमिलियारे के अलावा जितने भी परमानेंट वाले हैं, डोमेस्टिक के अलावा बदानते, डोमेस्टिक, वॉल्फ जो भी है, उसके अलावा जितने भी हैं वो सारे हैं, और लास्ट में है वो डोमेस्टिक वाला। तो इस तरीके से ये कोटा है वो गवर्नमेंट ने डिस्ट्रीब्यूट किया है, जिसमें 10,369 ये दिया है सीजन वाले का, 2,922 दिया है परमानेंट वाले जो एक फिंगर वाले उनका, और है वो दिया है डोमेस्टिक में, ये कोटा बांटा है। और कन्वर्जन वाला है जो मैंने आपको पहले बताया था शुरू में 2300 है, वो कन्वर्जन की कॉस्ट पोस्ट और बांटी गई है। तो इस बार भी जो कन्वर्जन के पेपर जमा हुए हैं मार्च में, तो जिस तरीके से गवर्नमेंट का आदेश आया है उससे ये क्लियर हो ही चुका है कि इस साल भी जितने फॉर्म जमा हुए हैं कन्वर्जन के, यानी जो हो चुके हैं जमा, उनका लगभग सबका नंबर आना तय हो चुका है। पिछले साल दिसंबर में जमा हुए थे उनका भी यही था कि उनका भी सबका आना तय हो चुका है। तो जो कन्वर्जन के लिए अप्लाई कर चुके हैं उनके लिए एक बड़ी खुशखबरी है, एक राहत की बात है, क्योंकि ज्यादातर कन्वर्जन की जमा होने के बाद में यही डर रहता है कि कोटा में नंबर आएगा भाई या नहीं आएगा, नहीं आएगा तो फिर क्या करेंगे, यहाँ पर हम इलीगल हो जाएंगे, क्या वापस इंडिया जाना पड़ेगा, हजार तरीके के सवाल आते हैं। और जब तक कन्वर्जन होता भी नहीं है तब तक एक तरह से हम भी, यानी जो भी यहाँ पर नया आता है वो पूरी तरह से स्टेबलाइज नहीं हो पाता, वो कोई अच्छा काम नहीं ढूंढ पाता, क्योंकि जब तक कन्वर्जन नहीं होता तो फिर उसको वही जो एग्रीकल्चर का है, होटल का है, वही काम है, वो भी बहुत कम मिल पाता है या मिल जाता है तो और भी अच्छी बात है, लेकिन वो अपने मनपसंद का काम नहीं ढूंढ सकता मनपसंद से, चाहे जहां पर वो दूसरी जगह पर मूव होने में भी थोड़ा सा डर रहता है। कन्वर्जन हो जाता है तो उसके पास में जो नॉर्मल जो है परमेश्वर जोड़ो, जिसको हम साल भी गवर्नमेंट ने ये एक अच्छी यानी अच्छा कदम उठाया कि और कोटा बढ़ा दिया, जिससे जो भी कन्वर्जन को सेटिस्फाई करने के लिए हमने और कोटा दिया है कन्वर्जन का। तो इसका मतलब यही हुआ कि जिन लोगों ने फॉर्म भरे हैं उन सबका लगभग नंबर आना तय है। बाकी तो हकीकत तो तब पता चले कि गवर्नमेंट साथ में ये भी जारी करे कि इतने फॉर्म जमा हुए हैं और इतना हमने कोटा दे दिया, तो एकदम से क्लियर हो जाए चीजें। लेकिन फिर भी जो लिखा हुआ उसके अकॉर्डिंग यही उसका मतलब निकलता है कि जितने अप्लाई हुए हैं उन सबका कन्वर्जन होना है। तो ये कन्वर्जन वालों के लिए खुशखबरी है। और दूसरा जो डोमेस्टिक का कोटा बढ़ा है ये भी एक बहुत अच्छी खुशखबरी है सबके लिए, क्योंकि काफी लोगों ने।